भूमलन फ्रेंट समय अभी Golden temple के पार्किंग पर और वीडियो आपने देख्जा अब रहा है Golden temple की तरफ यहां से सीधे हैं हिग्समलाफ यह देख सकते हैं Golden temple के यह parking यहां पर यहां से अभी हम आ रहे हैं और को गोल्टेन टेंपल के तरफ जाएंगे तो अब हम बॉक करके जा रहे हैं गोल्टेन टेंपल के तरफ एंड इधर बहुत सारी सॉप्स आपको मिल जाएंगी जोनों करफ अब लिए दिखा देंगे दो तो तो अब यह देखिए धरम साथ धरम सिंग मार्केट है तो यह पूरा वाक वे है यहां से अराउंड वन किलमेटर है टेंपल अब हम चल रहे हैं हम लंगा साथ में पूरे ट्रेप होगा है धरम साला का और अमरेज सर का तो फ्रेंड आप देख सकते हैं नॉर्मल डेज में इस तरीके की आपको क्राउड मिलेगा आगे यहां पर बहुत सारी शॉप्स हैं यह पूरा वाक वे हैं तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं कि जैसा कि पूरी दोनों साइट की तरफ मार्केट हैं यह देखिए सब्सक्राइब देख सकते हैं तो यह दोनों साइट में आपको मार्केट मिल जाती हैं काफी बड़ी मार्केट हैं अभी तक जितना मैं पार्किंग से आयां उतना देख रहा हूं तो फ्रेंट्स आप मेरे लेफ्ट साइड में भी देख सकते हैं मैकडोनल का आउट लेड़ है यह देखिए मैकडोनल का लेफ्ट साइड में कि अंद यह देख सकता हैं तो फ्रेंट्स अभी हम आ गया चुके हैं और यह जलियन वाला बाग है लेफ्ट साइड में वहाँ पर अभी हम चलेंगे गोल्डन टेम्पल्स आपको काफी सारे रेस्टांट्स मल जाएंगे तो फ्रेंट्स आप सामने देख सकते हैं वाइट कलर का जो आपको बिल्डिंग दिख रहा आगे यह पीछे का आप देख सकते हैं जिदर से हम आ रहे थे एंड जो मैंने आप भी आपको आगे की तरफ दिखाई यह वाइट वाली बिल्डिंग जो आगे एक दमाकरी में आपको दिख रही है तो यही हमारा गोल्डन टेम्पल का कैमपस और उधरी की में यहां पर यह देख सकते हैं यह शनी देव जी का मंदिर है तो यहां पर आप यह देख सकते हैं शनी देव मंदिर है बिल्कुल ही कैमपस के पास में सब्सक्राइब कर सकते हैं यहां से आप आगे की तरफ आएंगे अगर कोई बैगेज आपके पास तो यहां बैगेज देबाजिट कर सकते हैं कि अभी हम जा रहे हैं अंदर की तरफ है कि तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं पूरा एक ओवर्विव और उस साइट से हम आ रहे थे सामने की तरफ से अपने शूस कि अपने शूस कि सम्मिट कर दिया था कि अभी हमने यह बान लिया है पटका अंदर जाने से पहले आपको पहनना जरूरी है यहां पर आप ले सकते हैं तो फ्रेंट्स इस तरीके से आपको पैर दोके थोड़ा वाम वाटर है और आप सामने देख सकते हैं गोल्डेन टेंपल तो यह देखे पूरा एक कैंपस का मैं आपको ओवर्विव दे देता हूं लेफ्ट साइड में यह अम्रिस सरोवर है यह पूरा और वह है गोल्डेन प्रेंट्स अभी हमने दर्शन कर लिया है और आप देख सकते हैं नाइट का विव है बाहर आ चुक है हम लोग तो अभी हम दर्शन करके जा रहे हैं वापस भटिंडा की तरफ एंड थोड़ी शॉपिंग करेंगे और कुछ थोड़ा सा डिनर लेंगे यहां पर उसके आगे के ट्रिप के बारे में आगे अपडेट देंगे आपको जरूर तो यह वाला वीडियो यही तक था श्री अमरे सरसाहिब का तो आप देख सकते हैं इस तरीका का बहुत ही बढ़िया व्यू है तो यहां एसके लेटर्र कुछ है बट अभी ओपन नहीं है आई सपर्स अब अब जा रहे हैं वापस अपने शूज काउंटर की तरफ महां से स्ट्रीक्ट करेंगे एंड एन अपने पार्किंग है वह आपने कार पार्क किया हुए तो वहां पे जाके निकलते हैं अब ही अम निकल आए हैं आगे आप देख सकते हैं नाइट का व्यूँ तो अभी हम जा रहा है मार्केट की तरफ कुछ शॉपिंग करने हैं एंड मेरे पीछे है श्ली अम्रेस साथ साहिब गुरुद्वारा तो आगे ये रोड है ये नाइट का पुरा व्यूँ है चलते हैं हम लोग शॉपिंग करने इधर मार्केट है जहां से माय दें आपको दिखाया था तो अभी मार्केट की तरफ जा रहा हूं और उसी के आगे कार के पार्किंग है तो शॉपिंग के साथ साथ हम पार्किंग के दाफ जा से सकते हैं डिरेक्ली एंड आप देख सकते हैं काफे बढ़िया भी हूँ है मार्केट का भी भूत भी नहीं गया यह सनी देव जी का मंदिर है यहां पर पार्किंग का पुरा व्यू मैंने आपको दिखाया था एवनिंग टाइम पर अब यह नाइट का व्यू आप देख सकते हैं यह पुरा व्यू है नाइट का यह देख सकते हैं आप यह राधा क्रेश्म का प्राचीन मंदिर है यहां पर गोल्डेन टेंपल वाला जो एरिया है इसी में जो शॉपिंग वाला एरिया है यहां पर आप देख सकते हैं अधिन पर आपको खाने पीने की बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं तो यहां से होटेल भी स्टार्ट हो जाते हैं और खाने पीने की बहुत सारी चीज़ेंगी शॉपिंग की भी यहां पर आप यह देख सकते हैं यह जैलियन वाला बाग है यह देखें यहां से एंटरंस अभी बंद है अभी के टाइम यह बंद है यहां पर कुछ कंस्ट्रक्शन का वर्ग चलगा है तो यह देख सकते हम यहां पर मैकडी भी है एंड एक खास बात में आपको बता दो यहां पर मैकडोनल्स और डॉमिनोस जैसे रेस्टरेंट भी जो वेजिटेरियन है अमरेसर जो गोल्डेन टेंपल है इसके आसपास आपको केवल वेज एंड फ्योर चीज़ें मिलती है यहां पर आपको नहीं ही मिलेगा इस एरिया में तो इसका पूरा एरिया है गोल्डेन टेंपल का तो आप देख सकते हैं नाइट का भी आप एक व्यू देख सकते हैं जो हमारा गोल्डेन टेंपल है वहां से लेकर पार्किंग तक का तो फ्रेंट्स पार्किंग से आप जरूर वाक करके जाएं गूगल में आपको थोड़ा सा लंबा दिखाएगा बट जब आप जाएंगे वहां पर तो काफी क्लोज है आपको पता भी नहीं चलेगा और रास्ते के व्यूज भी काफी अच्छे हैं तो बिलकुल भी रास्त बीव मिलते हैं तो काफी अच्छा लगता है देखने में तो पारकिंग से अप अपनी गाड़ी पर पार्क करके अगर गाड़ी से आ रहा है तो आप वाक करके ही जा सकते हैं अम आप तेमपल तक से अब तो यहां से आप गोल्डेन टमबल से आएंगे एंड इस साइड पा पार्किंग का तो गोल लप्रे भी आप खा सकते हैं आपसे साइड में अब यहां से पूरा यह इस बिल्डिंग का व्यू का अच्छा आता है यह एक्छली मारकेट है धरम सिंग मारकेट है यहाँ पर यहां पर कैनरा बैंक है और भी बहुत सारे आपको मिल जाएंगे तो काफी जगेश शौपिंग आप कर सकते हैं बोलगपे खा सकते हैं यहां पे special lassi की भी shop है मिठाई की shop है and सीधे आप जमारा वहां से जलियन वाला बाग की तरफ से हम इस रोर पे आते हैं and इधर से golden tumble की तरफ से आप ऐसे आएंगे and वो सामने आप देख सकते हैं parking वहां पे car parking है हमारी वहां पे बोर्ड आप देख रहे हैं इस flyer के नीचे से होके जाना पड़ता है यह देख सकते हैं आप चौक पर जो पार्किंग वाली जो चौक है यह देखे हैं आप एक काफी बड़ी है यह बना हो गया इधर हम पीछे की साइट से आएं गोल्ड टंपल के तरफ से और पार्किंग के तरफ जा रहा है यह देख पूरा व्यूप पार्किंग का एंट्रेंस है यहां से सारा गड़ी पार्किंग कार पार्किंग